बस आपको यही अनाउंसमेंट करना था, कम टाइम बचा है, इस हिसाब से कौन सा चैप्टर पहले पिक करना चाहिए ये भी बता दिया, उसके अकॉर्डिंग सात से आठ दिन में फटाफट खत्म करिए। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं anuj kumar singh बहुत बहुत स्वागत करता हूं Shiksha Dham में। आज की वीडियो जो है वो है cost account BCom ऑनर्स के लिए स्पेशली, लेकिन कुछ प्रोग्राम वाले बच्चों के लिए भी ये रेफरेंस में ले सकते हैं, क्योंकि प्रोग्राम वाले बच्चों का भी एग्जाम थोड़ा सा दूर है, रेगुलर वालों का भी और एसओएल वालों का भी। तो हम बात करते हैं BCom ऑनर्स का प्रोग्राम का, ठीक है, सेमेस्टर चार के लिए है, ध्यान रखिएगा। सर पहले हम कोर्स कंटेंट की बात कर लेते हैं और कैसे कैसे पढ़ना है नहीं पढ़ना है। यूनिट नंबर वन, ये सीधा मैंने आपके du से ये पेज उठाया है जो du वाले कहते हैं कि हम इस तरीके से करने वाले हैं। तो पहला जो चैप्टर है ना, बेसिकली ये थ्योरी का है और प्लस इसमें कुछ प्रैक्टिकल टच भी मिल जाता है। थ्योरी की अगर हम बात करें तो ऑब्जेक्टिव, एडवांटेज वगैरह ये सारी चीजें दे रखी है आपको, ठीक है। इसके बाद cost concept and classification, and last में देखेंगे यहाँ पे कॉस्ट शीट भी दे दिया इन्होंने, इसके बारे में जानिए। तो ये जो कॉस्ट शीट है सिर्फ ये प्रैक्टिकल है, बाकी जितने भी बात कर रहा है वो सारा का सारा हमारा क्या है सर, वो हमारी बात कर रहा है सिर्फ और सिर्फ थ्योरी की। लास्ट में एक पार्ट कह देता है कि introduction of the cost standards, यानी सर आपका पहले चैप्टर की बात करें तो थ्योरी तो है ही है, सा, साथ के साथ पहले चैप्टर में प्रैक्टिकल भी है, और जिसके अंदर आपके दो झमेला, दो प्रॉब्लम आ जाता है। जैसे कहें एक हमारा न्यू फॉर्मेट है और एक हमारा ओल्ड फॉर्मेट है, एक हमारा न्यू फॉर्मेट है, एक हमारा ओल्ड फॉर्मेट है। अगर एग्जामिनर बोलता है कि हमारा कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के हिसाब से आपको बताना है तो वो न्यू फॉर्मेट में आ जाएगा, अगर नॉर्मल कुछ नहीं बोला तो वो ओल्ड फॉर्मेट में आ जाएगा। और फॉर्मेट में बहुत ज़्यादा, बहुत बड़ा बदलाव नहीं है, मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे भी वीडियो डाला हुआ है और मैंने एप्लीकेशन के अंदर भी कॉस्ट वाले में डाल दिया है। अब आगे चर्चा की बात करते हैं सर, क्या सर इन चैप्टर को अगर देखा जाए पहले चैप्टर को, क्योंकि बचे हैं हमारे कितने दिन सर, बचे हैं हमारे पास पंद्रह को एग्जाम है, आज तारीख छः खत्म हो गया, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और चौदह, यानी लगभग लगभग मैं मान के चलूं कि आठ दिन बचे हुए हैं सिर्फ। तो साहब कॉस्ट शीट को करने में मच मोर टाइम मत लीजिए, ओनली वन डेज मैं स्टार्टिंग से बोलूंगा। सर ये चैप्टर छोड़ दे तो चलेगा नहीं, सबसे पहले आपको ये चैप्टर करना है, ये बेस है आपका, इसी के अकॉर्डिंगली आपका चैप्टर थोड़ा सा आसान हो जाए, ठीक है। तो पहला कौन सा चैप्टर कर लिया सर आपने, कॉस्ट शीट, एक दिन में इजीली खत्म हो जाएगा, बहुत बड़ा ऐसा कोई इसके अंदर है नहीं, जस्ट एक फॉर्मेटिंग का है। चलिए सर इसके बाद अगर हम बात करते हैं सेकंड यूनिट और थर्ड और फोर्थ यूनिट, ये आ जाते हैं हमारे बाकी के यूनिट। सेकंड यूनिट हमारा है मटेरियल और लेबर। सर इसमें से प्रैक्टिकल प्लस थ्योरी है और इसमें भी प्रैक्टिकल प्लस थ्योरी है।
ऑप्शन में आएगा। तो हर एक यूनिट वैसे बोला गया है कि सौ नंबर का पेपर पूछेंगे तो मान के चलो बीस बीस नंबर का, पिछहत्तर का है तो पंद्रह पंद्रह नंबर, डिपेंड करता है किसने कहा है। क्वेश्चन पांच आएंगे आपके। तो सबसे पहले आप इसके बाद जैसे ही हमारा कॉस्ट शीट खत्म हो जाए तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगा कि आप ये वाली यूनिट कर लीजिए। आ, एक सेकेंड, हमारा कौन से यूनिट चला गया ये कौन सा, हाँ हम करेंगे cost accounting book keeping system. इसके अंदर आप ये वाला पार्ट मत करिएगा, एक है हमारा integer and non integer accounting system. हमें क्या करना चाहिए, कॉस्ट शीट खत्म करने के बाद हमें कर लेना चाहिए रिकंसिलेशन ऑफ कॉस्ट स्टेटमेंट। जिन बच्चों का अकाउंट्स में थोड़ा सा हाथ तंग है वो इस चैप्टर को पहले ना करें, वो कॉस्ट शीट के बाद क्या करें, सबसे पहले मटेरियल कर ले। कॉस्ट शीट के बाद क्या करें, मटेरियल। तो मैं दोनों बच्चों की बात करता जा रहा हूं, जिन बच्चों के लिए जो सूटेबल है रजिस्टर पर लिख लीजिएगा। जो बच्चों का अकाउंट्स के अंदर दिलचस्पी बनी हुई है, अकाउंट्स बहुत अच्छे से कर रहे हैं, कॉस्ट शीट के बाद रिकंसिलेशन करें। जिन बच्चों का अकाउंट्स में हाथ थोड़ा सा तंग है तो रिकंसिलेशन पहले ना उठाए, कॉस्ट शीट के बाद क्या करें, मटीरियल करें। अब हम बात करते हैं मटेरियल कर लिया, इसके अंदर दो पार्ट है मटेरियल के अंदर, इसमें से क्वेश्चन आना तय है। मोस्ट इंपॉर्टेंट मटेरियल, लेबर भी अब इंपॉर्टेंट हो गया है, इसमें से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो लेबर अभी नहीं करिएगा, लेबर हम बाद में कर सकते हैं। इसके बाद आ जाते हैं एलिमेंट। अब हमने पहले क्या किया, मैं लिखता जाता हूं। पहले सर हमने कॉस्ट शीट कर लिया, इसके बाद नंबर दो पे हमने मटेरियल कर लिया, अगर हाथ अच्छा है तो हम कर लेंगे रिकंसिलेशन, और नंबर तीन पे हम मटेरियल कर लेंगे, ठीक है। नंबर चार पे मेथड ऑफ कॉस्टिंग पे आ जाइए। इसके अंदर आपको कौन सा करना है सर, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग करना है पहले, उसके बाद क्या करना है सर, प्रोसेस कॉस्टिंग क्या करना है। दोनों बच्चों के लिए ये आसान है, चाहे बच्चा हमारा बहुत अच्छा अकाउंट्स में है, चाहे बच्चा अच्छा नहीं भी है, तब भी ये चैप्टर कर जाएगा। तो सर इस चैप्टर को करेंगे, ये भी पंद्रह नंबर का आएगा सर, पंद्रह नंबर का चैप्टर, पंद्रह से बीस नंबर का, including process work in progress. तो ये भी मैंने टॉपिक करा दिया है। अब इसके अंदर अगर देखा जाए तो मैंने यूट्यूब पे वीडियो नहीं डाला और कभी करवाया भी नहीं है, नंबर दो पॉइंट एक मैंने नहीं कराया अभी जॉब कॉस्टिंग जो कि आधे से एक घंटे का चैप्टर है, और एक joint product and by product नहीं कराया जो कि बहुत छोटा सा एक चैप्टर है। तो मेथड ऑफ कॉस्टिंग की बात करें तो आपको प्रोसेस और कॉन्ट्रैक्ट कर लेना चाहिए। तो यानी हम बात करें कॉस्ट शीट, उसके बाद मटेरियल, उसके बाद मेथड ऑफ कॉस्टिंग हमें करना है, तीसरा नंबर। सर कितना समय लग जाएगा इसके अंदर? इसके अंदर आपका मान के चलिए कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट बड़े आसानी से डेढ़ दिन में खत्म किया जा सकता है, प्रोसेस अकाउंट बड़े आसानी से दो दिन में खत्म किया जा सकता है। तो कॉस्ट शीट एक दिन, मटेरियल एक दिन, और ज्यादा से ज्यादा दो दिन ले सकते हैं, और पांच छह दिन का ये हमारा एजेंडा बन गया। इसके बाद आ जाते हैं सर हम क्या करेंगे सर, अब आप लेबर पे आइए, लेबर को फिनिश करिए। यानी देखा जाए तो उसके बाद लेबर, अगर अल्टीमेटली मैं आपको बोलूं नंबरिंग के हिसाब से तो सबसे पहले आप क्या पढ़ें सर, सर कॉस्ट शीट पढ़ें। नंबर दो पे आप क्या पढ़ें सर, मटेरियल पढ़ें। होशियार बच्चा पहले क्या कर लेगा, रिकंसिलेशन कर लेगा। नंबर तीन क्या पढ़ें सर, हम कॉन्ट्रैक्ट पढ़ेंगे, कॉन्ट्रैक्ट पढ़ेंगे। नंबर चार पे क्या पढ़ेंगे सर, प्रोसेस पढ़ेंगे।
प्रोसेस पढ़ेंगे। नंबर पांच पे क्या पढ़ेंगे सर? लेबर पढ़ने वाले हैं, लेबर पढ़ने वाले हैं। नंबर छह पे क्या पढ़ना है सर? नंबर छह पे जिन बच्चों का हाथ तंग है, जैसे भी है CRS, cost reconciliation statement. Sir number सात पे किसे पढ़ना है sir? Machine hour rate, machine hour rate. Sir ये चैप्टर नहीं है, ये ओवरहेड के अंदर मैं करवाता हूं, ओवरहेड का पार्ट है। नंबर आठ पे क्या करें सर? नंबर आठ पे कर लें आप सर्विस कॉस्ट, सर्विस कॉस्ट। ये दोनों बिल्कुल सिमिलर हैं। नंबर नौ पे क्या करें? Overhead distribution, overhead distribution. Sir कुछ चैप्टर मैंने छोड़ दिए हैं, जैसे सिंगल आउटपुट, नंबर दो जॉब कॉस्टिंग, नंबर तीन joint product. Single output cost sheet का ही दूसरा नाम है, तो ये तो मैं एक दिन में आपको कंपेयर करके करवा दूंगा, और ये दोनों टॉपिक भी एक दिन में हो जाएगा। और एक हमारा journal entry base, ledger base एक चैप्टर है जिसे इंटीग्रल और नॉन इंटीग्रल बोलते हैं, तो वो चैप्टर आपका एक दिन में खत्म हो जाएगा। तो टेंटेटिवली आपके पास कम से कम ऑनर्स वाले बच्चों के पास अगर समय की बात करूं तो कितना समय, समय को मैं व्हाइट मार्कर में लिख देता हूं, एक दिन इसमें लगाइए आप, एक दिन इस पे लगाइए, और एक दिन डेढ़ दिन लगा लीजिए, दो दिन ये लगा लीजिए। तो देखिए दो तीन दो पांच दिन हो गए, बचे दो दिन। सर लेबर आधे घंटे का चैप्टर है ज्यादा से ज्यादा, और सीआरएस भी एक दिन में हो जाएगा, तो इसको एक दिन में खत्म करिए, ठीक है। इसके बाद सर मशीन आवर रेट और सर्विस कॉस्ट को एक दिन में खत्म किया जा सकता है। सर ओवरहेड को हम एक दिन में खत्म कर सकते हैं। तो वैसे टाइमली देखा जाए तो एक दो तीन दो पांच और एक छह एक सात और एक आठ दिन के अंदर हमारा सिलेबस खत्म हो सकता है। छह तारीख हो गए, आठ और छह चौदह दिन में हम कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन सर उसके लिए आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा। कैसे पढ़ना है सर, कैसे नहीं पढ़ना है, अब मैं आप सभी बच्चों के लिए, जो बच्चे एप्लीकेशन पे हैं, मैंने क्या करा, कॉस्ट शीट, मैंने बोला भाई कॉस्ट शीट करो। सर कितनी क्लास देखना है, कितनी वीडियो देखना है, मैंने सारी वीडियो को मर्ज कर दिया। मतलब जो टॉपिक वाइज कॉन्सेप्ट वाइज जो इंपॉर्टेंट वीडियो है उनको मर्ज कर दिया है। तीन घंटे का चैप्टर बना दिया इसको मर्ज करके। आपने क्या करना है, टेन ईयर खरीदना है। टेन ईयर किसका ले सकते हो मार्केट के अंदर, वैसे तो बहुत सारे राइटर हैं, आप शिवदास का ले सकते हो, शिवदास का टेन ईयर ले सकते हो। मैं फोन नंबर भी लिख देता हूं, जो बच्चे दूर रहते हैं, चाहे कहीं भी रहते हो, जो बच्चे, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर हमें मिलता नहीं है, तो मैं लिख देता हूं नंबर, शिवदास का number S H I V D A S, Girish ji का नंबर, फोन नंबर लिखिए, लिख लीजिए सत्तर ट्रिपल वन सैंतालीस छः सौ तीस। आप सुबह दस बजे के बाद इनको कॉल कर सकते हैं और फिर आपको अवेलेबिलिटी मिल जाएगा। ये टेन ईयर लीजिए। पहले मेरी तीन साढ़े तीन घंटे में कॉस्ट शीट खत्म, फटाफट कॉस्ट शीट उसमें से देखिए करने लग जाइए। दूसरा चैप्टर मटेरियल उठाया, अभी इसका मैंने कंपाइलेशन नहीं किया, हो सकता है मे बी ये तीन से चार घंटे में खत्म हो जाएगा। उसके बाद टेन ईयर के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर दीजिए। तो मैं वीडियो को जो कंपाइलेशन कर रहा हूं ना, उसके अंदर सिर्फ कॉन्सेप्ट और छोटे छोटे क्वेश्चंस।
पहले जो वीडियो था मैंने कॉन्सेप्ट कराया, चार पांच क्वेश्चन करा दिया, फिर कॉन्सेप्ट कराया, फिर चार पांच क्वेश्चन करा दिया, उसमें क्या होता है वीडियो लंबी हो जाती है। लेकिन ये समय नहीं है। अभी दो तरीके के बच्चे होंगे, जिन्होंने पूरा पढ़ रखा है तो वो बिल्कुल भी घबराए नहीं, जैसे पढ़ रहे थे बस रिवीजन करिए इस वीडियो को देख के, बात खत्म। जिन बच्चों ने अभी स्टार्ट भी नहीं किया कैसे पास हुआ जाए, तो उनके लिए ये मैं बता रहा हूं इस तरीके से रहेगा। साथ के साथ मेरा एक प्लान है कि मैं one short video लेके आऊं। one short video का मतलब सर मैं आप सभी के लिए रिवीजन चैप्टर भी बहुत जल्दी लेके आऊंगा कॉर्पोरेट, और इसके लिए मैं पूरी डेडिकेशन इसी पे दिखा रहा हूं कि भाई इस बार बच्चों का पेपर, वैसे कॉस्ट का नो डाउट अच्छा पेपर जाता है बच्चों का, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूं आउट ऑफ मार्क्स आए, जब आप एग्जामिनेशन हॉल से बाहर निकले तो आपको याद रहे कि हाँ भाई ये पेपर बहुत अच्छा गया। बस मेरे मन में यही है, मैं यही चाहता हूँ कि आपसे ये एक्सपेक्टेशन मैं करूंगा, और जब ही मैं ये एक्सपेक्टेशन कर सकता हूँ जब मैं आपको इतनी मेहनत करवा दूं। तो ये पहले मेहनत कैसे करना है, प्रोसेस अकाउंट भाई साहब जितने भी बन जाए, मान लेते हैं पांच घंटे का थोड़ा सा बड़ा चैप्टर है, चार से पांच घंटे का बन गया, उसके बाद तो मैं हर एक चैप्टर को ना एक एक वीडियो one short video बना के मैं डालने वाला हूं एप्लीकेशन के अंदर, जो कि कितने टाइम का हो जाएगा सर, जो कि चार से पांच घंटे ऑन एन एवरेज का एक चैप्टर बन जाएगा, जो कि बहुत इजीली आप खत्म कर सकते हैं। वन एक्स की स्पीड, वन पॉइंट फाइव एक्स की स्पीड पे देखिए और खत्म करिए। मान के चलिए ये पेपर कैरी नहीं होना चाहिए आपको। अगर अगर कोई बच्चा इस पेपर में रह जाता है तो छठे सेमेस्टर में बहुत बड़ी मुसीबत आ जाएगी। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे आगे दे देंगे, अभी नहीं पढ़ा। भाई साहब दस दिन है, दस दिन मेरे हिसाब से करके आइए और पेपर जाके दीजिए, डेफिनेटली आप पास होंगे। इसकी मैं बोलता हूं कि आप मेरी बात मान लीजिए, एक बार आप पास हो जाएंगे और अच्छे मार्क्स भी आ जाएंगे। बट ये फोकस तो करिए स्टडी वाइज। पढ़ने का क्या तरीका है सर, यूट्यूब पे हम क्या करते हैं, यूट्यूब पे पढ़ते हैं, बीच में शॉर्ट्स आ गया, बीच में दूसरे टीचर्स का आ गया, बीच में कुछ और आ गया, कुछ और आ गया, फोन आ गया, थक गए, आंखें थक जाती है। हम जब फोन को देखते हैं तो हमारी आंखें भी थकती है, बॉडी भी थकती है। तो सिंपल सी बात है, पढ़ने का क्या तरीका है, लैपटॉप सबसे अच्छा तरीका है। लैपटॉप पे देखिए और लैपटॉप पे देख सकते हैं। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आप कंसंट्रेट करके देखिए, यूट्यूब पे आप मान लीजिए कि आपको और कुछ नहीं देखना है, इस तरीके से आपको चलना है, ठीक है ना। तो ये था हमारा यूट्यूब की बात और लैपटॉप की बात। अब बात करते हैं बच्चे एप्लीकेशन वाले बच्चे। एप्लीकेशन वाले बच्चे जितने भी हैं उनको तो ऑलरेडी मैंने सारा कंसाइज करके दे रखा है। डाउट, कुछ बच्चों के डाउट एक नंबर था जो कि कहीं और डिस्ट्रीब्यूट हो गया, तो फास्ट ट्रैक बेसिस पे डाउट सॉल्व हो रहे हैं। विद इन फोर आवर्स आपके डाउट सॉल्व हो जाएंगे और इसको एग्जाम तक रिड्यूस करके हम क्विकली कर देंगे। और मुझे एक्स्ट्रा जो भी टाइम लगाना पड़े मैं लगाने के लिए तैयार हूं। तो जो ऐप वाले बच्चे हैं वो बिल्कुल भी टेंशन ना ले, आपको एक अलग से स्पेशल कॉस्ट के लिए नंबर प्रोवाइड कर दिया गया है एप्लीकेशन वाले बच्चों को। जो बच्चे, क्योंकि ये वीडियो देखो दोनों जगह जाती है, यूट्यूब पे भी जाता है और एप्लीकेशन पे, तो मैं दोनों की बातें कर रहा हूं। तो स्पेशली आपको फास्ट ट्रैक मतलब बेसिस पे नंबर प्रोवाइड कर दिया गया है, उसके बेसिस पे उसी नंबर पे आप इधर उधर के नंबर मत देखिए, उसी नंबर पे कॉन्टैक्ट करिए, आपको सोल्यूशन मिलेगा, आपके क्वेरी का जवाब मिलेगा जो बच्चे एप्लीकेशन है, क्योंकि वो मैंने इंटीग्रेट कर दिया। तो साहब ये चीजें थी हमारी थोड़ी सी यूट्यूब की बातें करें और यूट्यूब की अगर हम बात करें तो यूट्यूब वाले बच्चे बोल रहे हैं सर हमारा क्या होगा, तो मैं सारे one short video लेके आ रहा हूँ। कॉस्ट शीट की आज रात को मैं डाल दूंगा वीडियो, उसके अंदर एक पॉइंट रह गया मेरे से मिसिंग कि दोनों पार्ट वाले जो वीडियो था ना, न्यू फॉर्मेट ओल्ड फॉर्मेट, अभी आप ओल्ड वाला करिएगा, न्यू वाला फटाफट आपको मैं समझा दूंगा। डेली बेसिस पे मैं वीडियो डालूंगा, छह से सात दिन में one short video लेके आ रहा हूँ। और जो हमारे चैप्टर वाइज वीडियो डल रहे हैं, क्योंकि बच्चों के मैं कमेंट देखता हूँ, मैं अगर अब मैं सीरियसली कमेंट पढ़ूँ तो मुझे भी थोड़ा सा मतलब कि ठीक नहीं लगता भाई, इतना डिले हो रहा है। अरे ये क्या आ गया मेरे फ़ोन के अंदर, अच्छा ठीक है। तो मैं अभी कमेंट आपको आ, सामने वैसे तो दिखेगा नहीं, मैं जो पढ़ता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आपके कमेंट्स नहीं पढ़ता, मैं आपके कमेंट्स हमेशा पढ़ता हूँ और पढ़ने के बाद रिप्लाई भले ही मैं नहीं कर पाता, लेट कर पाता हूँ, लेकिन पढ़ता हूँ। जैसे एक ने बोला कॉस्ट अकाउंटिंग के लिए भी एक वीडियो बना दीजिए, मुझे मिला, मैं बनाने लग गया। इसके बाद और भी बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं सर। एक बच्चे ने कहा सर आप फिजिकल पॉलिसी नहीं, वो इकोनॉमिक्स का था। और एक ने कहा कि सर आप ऐसा करें कि आप एप्लीकेशन वाले बच्चों की सुन रहे हैं, यूट्यूब वाले को नहीं सोच रहे हैं, प्लीज़ आपका जब भी हम मानेंगे कि आप कुछ कर रहे हैं जब आप यूट्यूब पे डालेंगे, ठीक है ना। तो इसी तरीके से बच्चों ने काफ़ी सारे कमेंट किए हुए हैं और कमेंट मैं देखता हूँ। और मेरी सबसे बड़ी चीज़ ये है ना कि मैं देखता हूँ मेरे जो सब्सक्राइबर हैं वो उतने नहीं हैं, क्योंकि बच्चे देखते हैं वीडियो। तो मैं कहता हूँ देखो जैसे जैसे बच्चे मेरे से जुड़ते जाएंगे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ेगी, तो मैं सारा काम वाम छोड़ के भाई आपके पीछे पड़ जाऊंगा। तो वो वाली बात हो जाती है। जैसे सब्सक्राइबर, एग्जाम चल रहा है, खूब शेयर करिए बच्चों को वीडियो, खूब दिखाइए कि भैया आपके दोस्त। मेरा एक ही मानना है, मैंने पिछली वाली वीडियो में भी बोला कि भैया आपका भला मैं कर दूंगा, मेरा खुद ब खुद भला हो जाएगा, किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके अच्छे नंबर आ गए ना तो मुझे सोचना ही नहीं पड़ेंगे भाई सब क्या करेंगे, क्योंकि आप क्या हो, आप अगर अच्छे नंबर आएंगे तो डेफिनेटली दूसरे का रिकमेंडेशन करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे, सिंपल सी बात है। तो उसी बेसिस पे मैं बात करूं तो सारी चीजें मैं लेके आया हूं। दूसरी बात सर, अभी कुछ बच्चों का कहना है कि सर हमें एप्लीकेशन पे हमने कोर्स नहीं लिया, क्या नहीं किया। भाई सात दिन बचा है, नो नीड टू बाय। लेकिन मैं यूट्यूब पे बहुत जल्दी जल्दी वीडियो डाल रहा हूँ। इन केस अनसर्टेनिटी की बात करूं कि कुछ वीडियो अगर ना आ पाए तो मैं आप लोगों के लिए एक काम करता हूं, जितने भी बीच में हमारे जो सर्विस चार्जेस जो सेल्समैन वगैरह का जो देना पड़ता था, BCom ऑनर्स के लिए वन डबल नाइन का मैं सीधा कोर्स करवा रहा हूं। ये सिर्फ किसके लिए सर? ये BCom ऑनर्स के लिए पंद्रह तारीख का एग्जाम है। जिनको लगता है BCom ऑनर्स के लिए, जिनको लगता है वो जाके डायरेक्टली बाय कर ले। जिनके डाउट आ रहे हैं, जैसे वो यूट्यूब पे आ, बात कर रहे हैं और डाउट आ रहे हैं, डाउट सॉल्व नहीं हो पा रहा है, फास्ट ट्रैक बैच में सोचा डाउट ले लें और एकदम जल्दी से क्विकली मिल जाए हमें, जैसे लाइव रिवीजन बैच मिल जाए हमें, तो उस तरीके से वो ज्वाइन कर सकते हैं। जिनको लगता है कि ये है, जिनको लगता है सर हमने तो सारा यूट्यूब से ही कर लिया, कोई ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें हमें क्लियर भी हो रहा है, जिनका थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल स्ट्रांग रहता है वो यूट्यूब से पढ़ें, जरूरी नहीं है कि वो कोर्स ही बाय करें। तो मैंने दोनों ऑप्शन दे दिया है। आज से कोर्स हमारा वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का हो जाएगा। बाकी आप पढ़िए और यूट्यूब पे हम बहुत जल्दी आज से, आज देख लीजिए जिस दिन वीडियो डल रही है, आज से ही मैं one short video डालना चालू कर रहा हूं आप लोगों के लिए, ताकि आपका कुछ बेनिफिट हो पाए। बस आपको यही अनाउंसमेंट करना था, कम टाइम बचा है, इस हिसाब से कौन सा चैप्टर पहले पिक करना चाहिए ये भी बता दिया, उसके अकॉर्डिंग सात से आठ दिन में फटाफट खत्म करिए। मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में, मैं और भी one short video आपके लिए लेके आऊंगा।